हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। और आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि सेकेंड फरवरी से जो आपके एग्ज़ाम होने वाले हैं उसमें जो है क्या पैटर्न रहने वाला है एग्ज़ाम का, किस टाइप के क्वेश्चन जो है आपके एग्ज़ाम्स में पूछे जाएंगे, कितने मार्क्स का आपका जो है क्वेश्चन पेपर आएगा। और साथ ही में जो है आपको इस वीडियो में मैं ये भी बताऊंगा कि आपको जो क्वेश्चन पेपर होगा आपका, तो उसमें से आपको कितने मार्क्स लेके आने हैं पासिंग मार्क्स। तो इस वीडियो में डिटेल वाइज आप लोगों के साथ सारी डिटेल्स मैं शेयर करने वाला हूँ। और साथ ही मैं मैंने आप लोगों के लिए एक WhatsApp Group बनाया हुआ है। अगर आप लोगों ने जो हमारा WhatsApp Group है वो ज्वाइन नहीं किया हुआ है तो इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में WhatsApp Group का जो लिंक है वो दिया हुआ है, तो आप क्लिक करके सभी लोग ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए अभी मैं जो है आप लोगों को जो 2023 का प्रीवियस क्वेश्चन पेपर है वो दिखाता हूँ और उसी के अनुसार जो है आपका क्वेश्चन पेपर आएगा। तो चलिए जो क्वेश्चन पेपर है उसको देखते हैं अभी। तो देखिए अभी जो है जो 2023 में एग्ज़ाम हुए हैं जून में, ये बीए फर्स्ट सेमेस्टर ईयर का जो है क्वेश्चन पेपर है, सॉरी, और ये जो है हिस्ट्री का क्वेश्चन पेपर है जिसका बुक का कोड है B A H I one zero one और बुक का नाम है प्राचीन भारत का इतिहास। तो चलिए इसमें देखते हैं और आप लोगों को भी पता चल जाएगा कि किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और कितने मार्क्स का आपका क्वेश्चन पेपर होगा और कितना आपको टाइम दिया जाएगा। तो यहाँ पे सबसे पहले देख लीजिए जो टाइमिंग है, यहाँ पे जो 2023 में एग्ज़ाम हुआ है जून में, उसमें सिर्फ आप लोगों को दो घंटे का टाइम मिल रहा है, ठीक है। दो घंटे का आपका क्वेश्चन पेपर होगा और उसके बाद जो आपके मार्क्स देखिए सेवेंटी मार्क्स का क्वेश्चन पेपर होगा। और उसके बाद देखिए ये जो क्वेश्चन पेपर है इसको जो है टू पार्ट्स में डिवाइड किया जाएगा। जो ये सेवेंटी मार्क्स का क्वेश्चन पेपर है उसको टू पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, सेक्शन ए और बी, खंड क और ख। तो खंड क में यहाँ पे देखिए आप लोगों के पास पांच क्वेश्चन आएंगे। तो जो पांच क्वेश्चन होंगे खंड क में, उसमें से सिर्फ आप लोगों को दो क्वेश्चन का ही आंसर करना है। यहाँ पे यहाँ पे आप लोगों को दिख रहा होगा दो क्वेश्चन का ही आंसर करना है। और यहाँ पे जो है एक जो क्वेश्चन है वो है उन्नीस नंबर का। तो जो सेक्शन ए है उसमें जो पांच क्वेश्चन है उसमें से अगर आप दो करते हैं तो आपका जो एक क्वेश्चन होगा वो उन्नीस नंबर का होगा। तो टोटल आपका जो है सेक्शन ए जो है थर्टी एट मार्क्स का होगा। उसके बाद जो है हमारा खंड ख आ जाएगा। तो खंड ख में यहाँ पे जो है आठ क्वेश्चंस होंगे और आठ में से सिर्फ आप लोगों को चार क्वेश्चन का ही आंसर करना है। और यहाँ पे जो एक क्वेश्चन है वो है यहाँ पे आठ नंबर का। तो जो खंड ख है वो है यहाँ पे थर्टी टू मार्क्स का। तो अभी मैं आप लोगों को बताता हूँ कि ये जो क्वेश्चन पेपर है जिसमें आप लोगों के जो है सेवेंटी नंबर का ये पेपर होने वाला है, तो इसमें आप लोगों को कितने मार्क्स लेके आने हैं पास होने के लिए। तो यहाँ पे देखिए जो मैक्सिमम मार्क्स आपको सेवेंटी शो हो रहा होगा, तो सेवेंटी में से आपको जो है थर्टी फाइव परसेंट लेके आने हैं पास होने के लिए, ठीक है।
और अभी आप लोगों को बता दूं कि आप लोगों के लिए जो आपके प्रीवियस क्वेश्चन पेपर हैं 2023 के, उनकी भी वीडियो मैंने चैनल पे डाली हुई है। आपको क्या करना है, आप लोगों को जो हमारा चैनल है उसको ओपन कर लेना है। जैसे ही आप उसको ओपन कर लेंगे उसके बाद जो है आप लोगों को प्लेलिस्ट शो होगी, तो आप लोगों को प्लेलिस्ट पे क्लिक करना है। जैसे ही आप प्लेलिस्ट पे क्लिक करेंगे उसके बाद जो है आप लोगों को सारे जो क्वेश्चंस पेपर हैं जो मैंने चैनल पे डाले हुए हैं उनकी लिस्ट वहाँ पे प्लेलिस्ट बनी हुई मिल जाएगी, तो आप लोग उनको देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अगर आप लोगों ने अभी तक जो हमारा WhatsApp Group है वो ज्वाइन नहीं किया हुआ है तो नीचे कमेंट बॉक्स में WhatsApp Group का जो लिंक है वो दिया हुआ है, तो क्लिक करके आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। और वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं आपको हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and have a good day.